नमस्कार दोस्तों, NK monitor YouTube channel में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। chanakya niti की एक और वीडियो आपके समक्ष प्रस्तुत कर रहा हूं। chanakya niti को पूरी तरह और अच्छे से समझने के लिए वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। दोस्तों, ये बात बिल्कुल सच है कि महिलाओं को समझ पाना इतना आसान काम नहीं है, क्योंकि अधिकतर महिलाएं बोलती कुछ और हैं और करती कुछ और हैं। यदि पुरुष की बात करें तो पुरुष अधिकतर खुले विचारों वाला होता है, उसके मन में जो कुछ आता है वो आसानी से बता देते हैं। दोस्तों, महिलाओं के पेट में कोई भी बात नहीं पचती है, ये आपने बिल्कुल सही सुना है, लेकिन खुद के गुप्त रहस्य वो किसी को कभी नहीं बताती। दूसरों की बातों को ही पचाना उनके बस की बात नहीं होती, लेकिन वो खुद के गुप्त रहस्य को हमेशा गुप्त ही बनाए रखने की हर संभव कोशिश करती हैं। किसी के पूछने पर भी आसानी से नहीं बताती हैं। लेकिन महिलाओं के वो गुप्त रहस्य क्या हैं, ये जानने के लिए आप हमारे साथ बने रहें वीडियो में बिल्कुल अंत तक, क्योंकि वीडियो के अंत में हम आपको ये भी बताएंगे कि लड़कियां ऐसा वो कौन सा काम है जो अकेले में ही करना ज़्यादा पसंद करती हैं। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको इसी के बारे में बताएंगे। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले कृपया आप इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। acharya chanakya के अनुसार महिलाएं नहीं बताती हैं अपनी शारीरिक ज़रूरत के बारे में। दोस्तों, आपको बता दें, महिलाएं भी पुरुषों के जैसे ही संबंध बनाने के लिए लालायित रहती हैं, लेकिन वो अपनी रुचि के बारे में किसी को बताती नहीं हैं। यहाँ तक कि वो अपने पति को भी इस बारे में नहीं बताती हैं। इसकी वजह से महिलाओं को लगता है कि वो इस बारे में बात करेंगी तो अन्य लोग क्या सोचेंगे। अधिकतर महिलाएं इसी वजह से अपनी इच्छा को मन में दबाए रखती हैं। आगे acharya chanakya कहते हैं, आमतौर पर महिलाएं खुलकर गुप्त संबंधों पर बातें नहीं करती हैं। दोस्तों, आपने ये भी देखा होगा, पुरुष चाहे वो एक दूसरे से अनजान हो, फिर भी आसानी से खुलकर बातें कर लेते हैं, लेकिन महिलाएं ऐसी बातें दूसरी महिलाओं से खुलकर कभी नहीं करती। आप चाहें तो अपनी पत्नी या महिला मित्र से पूछ सकते हैं। चाणक्य के अनुसार महिलाएं दिखावा ज़्यादा करती हैं। दोस्तों, आपने देखा होगा अधिकतर महिलाएं निरंतर नए कपड़े पहन कर आती हैं और रोजाना नई सैंडल वगैरह पहनती हैं और खुद को खूबसूरत दिखाने के लिए और भी बहुत कुछ करती हैं। आपने नोटिस किया होगा, कई लड़कियां हर जगह पर साज और श्रृंगार के साथ जाती हैं, जिसका मतलब है महिलाएं दूसरों को दिखाने के लिए सजती और संवरती हैं। महिलाएं अपनी खूबसूरती को बढ़ाने के लिए हर संभव कोशिश करती हैं। chanakya niti के अनुसार शारीरिक रूप से असंतुष्ट महिला के अवैध संबंध विकसित होने की संभावना बहुत अधिक होती है। दोस्तों, यदि अवैध संबंधों की बात करें तो अधिकतर महिलाएं जब शारीरिक रूप से अपने साथी से खुश नहीं होती हैं तो अवैध संबंध का रिश्ता पनप जाता है। अधिकतर कारणों में से अवैध संबंध का यही सबसे बड़ा कारण है। महिला के लिए उसकी शारीरिक ज़रूरत का पूरा नहीं होना उसे पागल बना सकता है। ऐसी स्थिति में वो सही गलत के बारे में कुछ भी नहीं सोचती हैं। इसके अलावा चाणक्य कहते हैं, हर कुंवारी लड़की अकेले में अपने राजकुमार के बारे में सोचती है। दोस्तों, लड़कियां भी लड़कों की तरह ही सोचती हैं। कोई भी कुंवारी लड़की जब अकेली होती है तो वो अपने होने वाले पति के बारे में या अपने किसी पुरुष मित्र के बारे में सोचने लग जाती है। वो या तो दिन के अंदर हुई घटनाओं को याद करती हैं या वो आने वाले कल के बारे में सोच रही होती हैं कि उसे कैसा पति मिलना चाहिए और वो उससे कैसे प्रेम करेगा। ऐसी ही बातों पर वो अकेले में सोचती रहती हैं। अंत में acharya chanakya ने बताया है, महिलाएं भावनात्मक रूप से कमज़ोर होती हैं। दोस्तों, आपको पता होगा कि महिलाएं पुरुषों की तुलना में भावनात्मक रूप से काफ़ी कमज़ोर होती हैं और वैसे भी पुरुषों की तुलना में महिलाएं जल्दी रो देती हैं। इसकी वजह से उनका भावनात्मक रूप से कमज़ोर होना ही है। दोस्तों, आज का वीडियो बस यहीं तक। इस वीडियो से आपने क्या सीखा और वीडियो में आपको सबसे ज़्यादा क्या पसंद आया, हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। दोस्तों, मिलते हैं एक इसी प्रकार के अगले वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।